नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। पीडीपी प्रमुख महबूबा मुफ्ती जब से रिहा हुई हैं, एक के बाद एक भड़काऊ बयान दे रही हैं। पहले उन्होंने 370 की बहाली के लिए संघर्ष की बात कही, फिर भारत का झंडा थामने से इनकार किया और जम्मू कश्मीर का झंडा लगाया, और अब उन्होंने एक कदम आगे बढ़ते हुए और भड़काऊ बात बोली है और कहा है कि जब नौकरी नहीं होगी तो यहाँ के लड़के बंदूक उठाएंगे, यानी कि जम्मू कश्मीर के लड़कों को बंदूक उठाने का वो समर्थन कर रही हैं। राज्य में खिसकती सियासी जमीन पर अपनी बौखलाहट दिखा रही हैं। 370 हटने के बाद वो कह रहे हैं कि मंशा जम्मू कश्मीर की जमीन और नौकरी छीनने की है। डोगरा संस्कृति को बचाने के लिए 370 था, कहीं डोगरा संस्कृति ही लुप्त ना हो जाए, चाहे मुल्क का झंडा हो या जम्मू कश्मीर का झंडा, वो हमें संविधान ने दिया था, इन्होंने हमसे वो झंडा छीन लिया। आज इनका बीजेपी का वक्त है, कल हमारा आएगा, इनका भी ट्रंप वाला हाल होगा। बॉर्डर के रास्ते खुलने चाहिए, जम्मू कश्मीर दोनों मुल्कों के बीच अमन का पुल बने, या हमारा झंडा वापस दें। हम चुनाव इकट्ठे लड़ रहे हैं, जम्मू कश्मीर के टुकड़े कर दिए गए, इन ताकतों को दूर करने के लिए हमने साथ में हाथ मिलाया है। गुपकार गैंग और congress के गठजोड़ की भी बात आ रही है। Farooq Abdullah जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने कहा है कि congress भी गुपकार का हिस्सा है। गुपकार वो डिक्लेरेशन है, वो घोषणा है जो 370 हटाने के बाद इन लोगों ने आपस में मिलकर के तय किया था। जम्मू कश्मीर में डीडीसी चुनाव साथ लड़ेंगे congress पार्टी की ओर से, हालांकि इस पर कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया गया है, लेकिन इनका कहना है कि डीडीसी यानी कि जिला विकास परिषद चुनाव के लिए सभी इकट्ठे हैं, जिसमें congress भी शामिल है। अब्दुल्ला कह रहे हैं कि जम्मू कश्मीर congress के अध्यक्ष जी ए मीर आज उनसे मिलने आए और कहा कि हम एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं। अब्दुल्ला ने congress के गठबंधन से अलग होने के सवाल का जवाब देते हुए कहा कि वे कहां अलग हो गए हैं, इसे लेकर कोई गलतफहमी नहीं होनी चाहिए। congress गठबंधन का हिस्सा है, हम डीडीसी चुनाव एक साथ लड़ रहे हैं। congress ने अब तक गठबंधन के किसी भी बैठक में हिस्सा नहीं लिया है, न ही कोई आधिकारिक रूप से बयान दिया है। लेकिन Farooq Abdullah भी जब से रिहा हुए हैं तब से वो भी ऐसे ही बयान दे रहे हैं। उन्होंने तो 370 की बहाली के लिए चीन की मदद लेने की बात कर दी थी और जब हंगामा मचा तब यू टर्न ले लिया था कि हमारी बात को का इंटरप्रिटेशन जो है गलत किया गया। लेकिन चाहे Farooq Abdullah हो या mehbooba मुफ्ती, दोनों लगातार जहर उगल रहे हैं और 370 की बहाली को लेकर के कह रहे हैं कि हम संघर्ष करेंगे। आप लोकतांत्रिक तरीके से जो कुछ कहना है कि कहिए और कीजिए, लेकिन जो कुछ भी आप बोलेंगे इस बात का ध्यान रखिए कि संविधान के दायरे में बोलेंगे। जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, वहाँ का झंडा अब नहीं चलेगा, अब वहाँ पे भारत का झंडा चलेगा। 370 और पैंतीस ए हटने के बाद जम्मू कश्मीर के झंडे को अब कोई मान्यता नहीं है। लेकिन महबूबा मुफ्ती क्या मैसेज दे रही है? यही कि हम अलग हैं और उसमें congress भी उनका साथ दे रही है। यदि गुपकार घोषणा में congress भी पार्टिसिपेट कर रही है तो congress को खुल के सामने आना चाहिए ताकि जो है एकदम साफ लकीर खींच जाए। यही तो बीजेपी की डिमांड रही है, बट वो ऐसा नहीं कर रही है, अंदर से मिली भगत है। लेकिन Farooq Abdullah और महबूबा मुफ्ती दोनों जिस तरीके से बोल रहे हैं और जिस तरीके से इस मुद्दे पे साफ है, उनकी मंशा एकदम क्लियर है। और अब तो महबूबा मुफ्ती ने बंदूक उठाने की बात कह करके सारे मर्यादा को और लक्ष्मण रेखा को लांघ दिया है और डिमांड तो ये भी उठ रही है कि उनके खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए। चलिए देखते हैं ये विवाद कहाँ जाकर के थमता है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए इन खबर। Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।